सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 4K HD video status video KineMaster से बनाना सिखाने वाला हूँ, जो कि अभी बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चला है। जो 3D slide वाला जो वीडियो है उसका 4K status आप किस तरीके से काइनमास्टर से बनाओगे वो मैं आपको यहाँ पे बहुत ही सिंपल प्रोसेस आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो का प्रीव्यू देखने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और आज का हम वीडियो का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब काइनमास्टर को ओपन करने के बाद यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर nine into six new project आपने ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको बैकग्राउंड के ऑप्शन पे जाना है, किसी भी एक बैकग्राउंड को आपको सिलेक्ट कर लेना है और जितनी भी सेकंड की आप वीडियो बनाना चाहते हैं उतनी सेकंड तक इसको आगे तक खींच लेना है। फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब आने के बाद लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और मैंने जो कृष्णा की जो फोटो दी है उस वाली फोटो को यहाँ पर आपने सिलेक्ट कर लेना है। फोटो का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से सभी मटेरियल्स को डाउनलोड करने के बाद सबसे पहले फोटो को यहाँ पे ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद इस तरीके से फोटो की साइज को इस तरीके से पूरी फ्रेम में सेट कर देना है। सेट करने के बाद देखिए चाहो तो थोड़ा सा और भी बड़ा करके रख सकते हो और यहाँ से ऊपर से इस तरीके से रखेंगे। ओके, अब यहाँ से इसको इस साइड पर आपको लेके आना है इस तरफ। ओके, यहाँ पर आप इसको रख लीजिए। इसके बाद दोस्तों इस वाली फोटो को जितनी भी लंबी आपने वीडियो बनाए है वहाँ तक आगे तक खींच लीजिए। फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाइए। आने के बाद आपको फिर से लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है। जो बटरफ्लाई वाली जो मैंने वीडियो दी है उस वाली वीडियो को यहाँ पर आपने ऐड कर लेना है। ओके, तो यहाँ पर इसको हम ऐड करेंगे। अब वीडियो को ऐड करने पर वीडियो लेयर पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से पूरी फ्रेम में वीडियो को सेट कीजिए और यहाँ से नीचे आ जाइए ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे। ओके, तो यहाँ पे ब्लेंडिंग पे जाइए और ब्लेंडिंग पे जाके यहाँ पर इसको आपने स्क्रीन सिलेक्ट कर लेना है। फिर राइट के बटन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपने इसी पॉइंट पे रहना, स्टार्ट वाले पॉइंट पे लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और जो एक पीएनजी इमेज मैंने दी है उस वाले पीएनजी इमेज को यहाँ पर आपने ऐड कर लेना है। इस वाली फ़ोटो को ऐड करने के बाद फोटो को इस तरीके से बड़ी कर लेना है, ठीक है, जैसे पूरी फ्रेम में आ जाते इस तरीके से, ठीक है, इतनी बड़ी आप करोगे। इसके बाद इसको आप इस तरफ रखोगे, ठीक है। ओके, तो इसको हम यहाँ पे इस तरीके से रख लेंगे और इस वाली फोटो को भी पूरी वीडियो में आगे तक हम खींच लेंगे। फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब यहाँ पर सबसे पहले जो कृष्णा की जो पीछे वाली जो राधा कृष्ण की जो फोटो है उस वाले फोटो लेयर को हमें इसमें एनिमेशन देना है, ठीक है। तो फोटो लेयर पे आप क्लिक करोगे, राधा कृष्ण की फोटो लेयर पे क्लिक करोगे, की वाले बटन पे क्लिक करोगे और उसके बाद दोस्तों आपने इसके एकदम लास्ट वाले पॉइंट पे आना है, जो जहाँ पे वीडियो खत्म होती है उससे थोड़ा आगे रहना है, ठीक है, एकदम लास्ट पे आपको नहीं जाना है, थोड़ा सा आगे रहना है यहाँ पर। ओके, इसके बाद आपने क्या करना है, जो कृष्णा की जो फोटो है उसको आप जिस तरफ लेके जाना चाहते हो, जैसे कि हमें इस तरफ लेके जाना है तो इस फोटो को आपने इस तरीके से हल्के से आपने धीरे धीरे करके इस तरीके से लेके आ जाना है, जैसे पूरी वीडियो खत्म, जैसे पूरी फोटो खत्म होती है इस तरीके से। तो राइट के बटन पर हम क्लिक करेंगे। अब फिर से अपने स्टार्ट वाले पॉइंट पर आ जाना है। अब ये जो नीचे वाली पीएनजी इमेज है इसके पीएनजी पे आपको क्लिक कर लेना है, की के बटन पे जाना है और यहाँ से आपको फिर से जैसे हमने पहले वाले फोटो पे किया वही प्रोसेस हम यहाँ पे इसके एंड वाले पॉइंट पे आएंगे। और इस बार दोस्तों एक प्रोसेस हमने अलग करना है, वो है कि अगर कृष्णा की फोटो को हम इस तरफ लेके गए हैं तो इस वाली फ़ोटो को हमने दूसरी तरफ लेके जाना है, ठीक है। तो इस वाली फ़ोटो को हम दूसरी साइड लेके जाएंगे। ओके, तो इसको हम इसको अपोजिट साइड में हम इसको यहाँ इस तरीके से ले जाएंगे। तो इस तरीके से स्लाइड हो जाएगा दूसरी तरफ है। ओके, तो ये जैसे यहाँ पे आ जाता है इस तरीके से आपने रख देना है। ओके, ये हो चुका है। फिर आपने स्टार्ट वाले पॉइंट पे फिर से आ जाना है। अब ऑडियो पे जाना है और जो मैंने सॉन्ग दिया अगर आपको वही चाहिए तो उस सॉन्ग को यहाँ पे आप ऐड कर लीजिए, या तो कोई और चाहिए तो कोई और सॉन्ग को यहाँ पे आप ऐड कर लीजिए। तो सॉन्ग को कुछ इस तरीके से ऐड कर लीजिए, फिर यहाँ से बैक आ जाइए और इसी के साथ देखिए आपकी ये वाली वीडियो पूरी कंप्लीट बन जाएगी। अब ये बहुत ही तीन स्टेप में हमारी पूरी वीडियो कंप्लीट बन चुकी है। अब हमें इसको 4K में एक्सपोर्ट करना है, ठीक है, एच डी क्वालिटी में हमें एक्सपोर्ट करना है। तो उसके लिए कौन सी सेटिंग करनी वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ से इसका बनने के बाद आपको एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक कर लेना है। तो एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है उसको आपने क्यू एच डी पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। इसको क्यू एच डी कर लीजिए। उसके बाद उसमें फ्रेम रेट है उसको आपने 16 रहने देना है, ठीक है, 30 है तो उसको 60 कर लीजिए और उसके बाद उस वीडियो को आप सेव वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पे ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी में आपकी वीडियो जो एक्सपोर्ट हो जाएगी। दोस्तों I hope आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।